Hello everyone to my channel. आज जो हम बात करने वाले हैं बड़ी इंपॉर्टेंट है, सबके फ़ायदे की है, स्टूडेंट्स हो, इमिग्रेंट्स हो, सबके लिए। Canada के तीन बड़े शहर Toronto, Vancouver एंड Montreal, उनको मैंने मोर देन 15 पैरामीटर्स पे मीन्स कंपेयर किया है और ये एक अल्टीमेट गाइड होने वाली है आपके लिए कि आप उन सिटीज़ को कंपैरिजन कर सकें और देख सकें कि आपके लिए बेस्ट कौन सी है। अब स्टार्टिंग में मैं एक छोटे से इन्फॉर्मेशन दे दूं फॉर स्टूडेंट्स। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है Canada में जो जाते हैं वो जाते हैं Toronto में, लगभग 40 to 50%, आधे बच्चे वहाँ जाते हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे जाते हैं Vancouver में, लगभग 23, 24, 25%। उसके बाद तीसरे नंबर पे जाते हैं Montreal में, लगभग 14 से 15%। तो देख रहे हैं Montreal थर्ड नंबर पे आता है। लेकिन best student city in whole of North America वो है Montreal. North America means USA and Canada, उसमें बेस्ट सिटी आती है Montreal, और नहीं तो अमंग the top 3 तो वो रहती ही है। बट पीछे क्यों रह जाती है? Because of French, तो कम लोग जाते हैं, कम लोग प्रेफर करते हैं। इंग्लिश यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस लिमिटेड है, बट एडमिशन मिलना आसान है बाकियों के कंपैरिजन में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया बहुत सारे पैरामीटर्स पे मेरे पास लगभग 15 16 पैरामीटर्स लिख रखे हैं और बताते बताते हो सकता है और जुड़ जाएं जो मैंने अपनी रिसर्च में फाइंड आउट किया हो। पहली बात करते हैं location. Location Toronto and Montreal आपके आते हैं वेस्ट साइड पे, और वहाँ पे मेजर population कॉन्सेंट्रेशन है Canada की, क्योंकि 40% के आसपास population हमारी ऑन्टेरियो में रहती है। उसके बाद हमारी क्यूबेक में है, वो भी आने वाले पॉइंट्स में आएगा। और फिर Vancouver, Vancouver पूरा Canada क्रॉस करके वेस्ट साइड आता है, और ये east side, pardon my language, ये अपने ईस्ट साइड है और वो है वेस्ट साइड। अब वेस्ट में क्या है, वो भी यूएस बॉर्डर के पास है, बट ये दोनों जो हैं हमारे Toronto and Montreal, they are near to the power house New York City, the financial capital. अब आप वहाँ जाएंगे, पढ़ेंगे, रहेंगे तो आपका मन करेगा कभी अमेरिका भी जाया जाए तो आप न्यूयॉर्क जा सकते हैं, या आने वाली आपकी फ्यूचर जनरेशन अगर यूएसए जाना चाहे, पढ़ना चाहे, वर्क करना चाहे तो they can go to New York very easily. 5 से 6 घंटे की ड्राइव है। अब बात करते हैं हमारे लोग, मतलब इंडियंस या फिर South Asians, means India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, ये लोग ज़्यादा कहाँ रहते हैं? तो इन लोगों की आबादी ज़्यादा है Toronto और स्पेशली ब्रैम्पटन में, जहाँ पे पंजाबीज बहुत सारे रहते हैं, इंडियंस बहुत ज़्यादा रहते हैं। सो सिख एंड हिंदू कम्युनिटी काफ़ी रहती है। Vancouver में भी हैं एशियंस बहुत ज़्यादा, बट वहाँ चाइनीज़ डोमिनेंस ज़्यादा है, चाइनीज़ की इमिग्रेंट्स की population ज़्यादा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्ड है। लेकिन वहाँ पे भी आता है सरे, सरे वाला जो एरिया है वहाँ पे है पूरा मिनी पंजाब जैसे ब्रैम्पटन है। बट Montreal में ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ पे है मिक्स, बहुत डाइवर्सिटी है, छोटे छोटे नेबरहुड्स बने हुए हैं, अलग अलग जगह के लोग आए हैं, यूरोप के, मिडिल ईस्ट के, इंडियन, तो सबका छोटा छोटा बहुत ज़्यादा मतलब डिफरेंट वाइब है उसकी। वो एक सिटी के बीच में भी डिफरेंट डिफरेंट आपको कंट्रीज का टेस्ट मिलेगा, फूड का आपको मिल जाएगा जो डिफरेंट डिफरेंट जगह के हैं। Now coming to the landscape of the city, अब सिटी कैसा है, रहने में दिखता कैसा है, जब आप वहाँ जाएंगे कैसा है। तो Toronto एक बड़े शहर की फील देता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है, बड़ी बड़ी रोड्स है, काफ़ी दूर डिस्टेंसेज है। सेम Vancouver में बड़ी बिल्डिंग्स है, पुराना एरिया कम है, ओल्ड सिटी वाइब बहुत कम एरिया में है, बड़ी सड़कें, दूर दूर डिस्टेंस है। बट येस, वहाँ पे नेचुरल ब्यूटी Canada में सबसे ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ शहर के बीच भी माउंटेन्स है। So it is situated between plains and the mountains. और Toronto एक आपको टिपिकल नॉर्थ अमेरिकन सिटी की फील देगा, लेकिन इन दोनों जगह डिस्टेंसेस काफ़ी ट्रैवल करने पड़ते हैं और आपको मतलब वॉकिंग बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। Now come to Montreal. यहाँ Montreal कैसे विन करता है? Montreal एक कॉम्पैक्ट छोटा सिटी है, Montreal एक आइलैंड है। वैसे तो पूरा है एक शहर, बट आइलैंड कैसे बनता है, उसके आसपास रिवर्स है। So it is called island of Montreal. वहां पे यूरोपियन और पुराने तरीके से बनी है, पास पास सड़कें, छोटी छोटी रोड्स हैं। वहां का मेट्रो सिस्टम दिल्ली मेट्रो की तरह बड़ा कनेक्टेड है और सब बेसमेंट में है। जब बात आती है ठंड की, तो वहां पे आप ठंड में छुप सकते हैं, ईजिली ट्रैवल कर सकते हैं, कम वेट करना पड़ता है। सो यहाँ पे आपको डिफरेंट वाइब मिलेगी। ब्यूटी Montreal में किसी शहर से कम नहीं है। हाँ, Vancouver से सेकंड हो सकता है, बट वहां पे भी आपका न्यूयॉर्क के सेंट्रल पार्क की तरह सेंटर में पार्क है। वहां पे आप माउंट रॉयल जा सकते हैं, सेंटर में पार्क है, वो भी बड़ा सुंदर है, तो वहां पे भी बड़ी अच्छी वाइब्स आपको मिलेंगी और लोग आउट गोइंग है, फन लविंग है, सो वहां पे भी आपको दिख जाएगा। अब बात आती है कि आप जब किसी शहर में जाते हैं तो घर तो चाहिए रहने के लिए। आप आज नहीं कल नहीं परसों कभी तो घर खरीदेंगे। अब घर खरीदने के लिए कौन सा शहर बढ़िया है? तो घर खरीदने के लिए मैं बता दूं, सबसे महंगा शहर है आपका Vancouver. अगर एवरेज हाउस प्राइस देखा जाए तो 1.1 मिलियन, that is around 6.5 6.75 crore के आसपास का प्राइस है। Toronto में 1 मिलियन के आसपास का है, 6 करोड़ का। अब यहाँ भी Montreal कैसे जीतता है? Montreal में एवरेज हाउस कॉस्ट 5 से 6 लाख है, तो ऑलमोस्ट 50 to 40% कम हो जाती है। तो देखिए कितना डिफरेंस है जो आपकी मेजर इन्वेस्टमेंट लाइफ में है होम की, वहां पे भी Montreal जीत जाता है। अब नेक्स्ट बात आती है वेदर की, कि Canada का सबसे नेगेटिव पॉइंट अगर कोई पूछता है what is negative pros and cons of Canada, तो कॉन्स में सबसे ऊपर आता है वेदर। अब वेदर के मामले में सबसे ज्यादा Montreal का वेदर जो है एक्सट्रीम जाता है। Let's start with Toronto. Toronto में बर्फ पड़ती है, अच्छी खासी बर्फ पड़ती है, we all know that, you can see many videos, photos. लेकिन Vancouver एक माइल्ड क्लाइमेट है compare to all of Canada. वहां पे इतनी बर्फ़ नहीं पड़ती है, कम पड़ती है। बट वहाँ का एक ड्रॉबैक है, वहाँ बारिश बहुत होती है। If you like rain then you should settle in Vancouver. वहाँ पे आपको बहुत 6-6 7-7 दिन बारिश होती है, सर्दियों में बारिश होती है, गीला गीला फील आता है और बहुत सुंदर हो जाता है, नेचर बहुत है, बहुत अच्छा सुंदरता होती है। Toronto में बर्फ़ पड़ती है, बड़ा डिप्रेसिंग वेदर हो जाता है, घर के अंदर बंद। वही सेम Montreal में होता है, बट Montreal में फ़ायदा क्या है कि वहाँ का जो अंडरग्राउंड सिटी का पूरा एक नेटवर्क है, उसके बारे में आप अलग से जाके इंटरनेट पे पढ़ सकते हैं। सो वहाँ पे आप अंडरग्राउंड घुस जाओ, हीट में होगा, आप बच जाओगे। लेकिन वहाँ पे Montreal में Toronto से भी ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, तो सबसे ज़्यादा वेदर है Montreal का extreme. Now next coming to the taxes. हम जब कमाएंगे तो टैक्स भी पे करेंगे। तो Canada में दो टैक्स लगते हैं आपकी इनकम पे, एक होता है फेडरल का, मीन सेंट्रल गवर्नमेंट का, एक प्रोविंशियल का। तो जो टैक्सेस हैं Toronto में, मीन्स आपके ओंटारियो में, वो आते हैं लगभग 12% जब आप कोई चीज़ खरीदते हैं। मैं इनकम टैक्स की नहीं, चीज़ों पे जो टैक्स लगता है उसकी बात कर रहा हूँ। उसके बाद जब आते हैं Vancouver में, तो वहाँ लगता है 12%, सॉरी Toronto में 13 था, यहाँ 12 है, पार्डन my mistake. और Montreal में सबसे ज़्यादा 15%। लेकिन उस 15 का आपको बेनिफिट कैसे मिलता है कि आपकी Cost of living कम हो जाती है। जैसे मैंने आपको पिछले पॉइंट में बताया, आपका घर सस्ता आता है, तो 2% फालतू भी दे देंगे तो वहां आपको बच जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि मिनिमम वेज, क्योंकि जब हम स्टूडेंट होते हैं, पार्ट टाइम जॉब करते हैं, जब हम नए नए इमिग्रेंट जाते हैं तो हमें पार्ट टाइम जॉब्स करनी पड़ती हैं। तो कहाँ पे मिनिमम वेज कितनी है? Toronto में, ओंटारियो में 14.25, Vancouver में 15.20 और सबसे कम है Montreal में 13.50, क्योंकि वहाँ पे Cost of living भी कम है तो ये भी कम है। But here BC wins, Vancouver wins. But अब बात आती है कि आपने मिनिमम वेज तो देख लिया, लेकिन आपको जॉब करनी है। जॉब मिलना कहाँ आसान है, जॉब ज़्यादा कहाँ अवेलेबल है? तो jobbank.ca पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको, जब आप एडवांस सर्च फिल्टर्स में जाएंगे तो वहाँ पे आपके पास आ जाएगा कि किस प्रोविंस में कितनी जॉब है। तो right now while I am making this video, Ontario has 16,000 jobs. Pandemic time में 16,000 हो गई हैं। Vancouver BC, पूरे BC में 14,000 जॉब्स, 2,000 कम है उससे। And in Quebec you have 38,000 jobs. Can you imagine? कहाँ 16 का 38, more than double jobs available है। Quebec is always high on job. आप जब भी देखेंगे आपको डबल जॉब्स अवेलेबल होंगी। अभी आपको और आगे समझ में आएगा when I move ahead in the video. Population ratio से अगर जॉब कंपेयर करेंगे तो क्यूबेक will win again. तो मिनिमम वेज तो है लेकिन जॉब ज्यादा अवेलेबल है, इजीली काम मिलेगा। Now coming to the fees structure. Fees structure एक एवरेज लेते हैं कॉलेज का, मैं यूनिवर्सिटी की बात नहीं करूंगा, यूनिवर्सिटीज में फीस डिफरेंट है, बहुत कम बच्चा जाता है वहाँ, परसेंटेज कम है और वो यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी डिपेंड करता है।
तो जो एवरेज फीस है Toronto साइड जो मेन कॉलेजेस है उनकी है लगभग $18,000 टू 19-20 ऐसे जाती है। बीसी में भी लगभग इतनी है आपकी फीस, 18, 17, 18, 19, तो कंपेरेबल है। But in Montreal average fees 14,000 to $16,000 है और आपको लो कॉस्ट कॉलेजेस भी मिल सकते हैं which are available in the city. मैं केवल सिटी की बात कर रहा हूँ, आसपास के छोटे शहरों की नहीं बात कर रहा हूँ, मेन सिटीज़ की बात कर रहा हूँ कि अब अगर आप मेन एरिया में रहना चाहते हैं, अच्छे एरिया में रहना चाहते हैं, अच्छे कॉलेज में, तो वहाँ की अब Montreal में आपकी फीस भी कम हो गई। Now coming to the next, companies कौन कौन सी हैं jobs के लिए। आप पढ़ते हैं उसके बाद आप जॉब करना चाहते हैं, इमिग्रेट करते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो सारे शहरों की अपनी इंडस्ट्री है, अच्छी इंडस्ट्री है, बड़ी बड़ी कंपनीज है। जैसे Toronto तो फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ Canada है, तो वहाँ पे Apple, SAP, hotel industry, Microsoft, finance की सारी फाइनेंशियल हब है। उसके बाद Vancouver में भी फेसबुक है और फेसबुक का एआई है, सैमसंग है, माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है और यूबीसॉफ्ट है। और एक चीज़, अगर आपको फिल्म मेकिंग में इंटरेस्ट है तो Vancouver is film making city, means वहाँ पे बहुत शूटिंग होती है सीरियल्स की एंड फिल्म्स की, तो Vancouver should, and you if you want to be in an English environment तो वो आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन होगा। शूटिंग Montreal में भी होती है but it is more of a French environment. अब बात आती है Montreal की। Montreal में पोर्ट है, मूवीज हैं, IBM और बाकी कंपनीज के फेसबुक के भी ऑफिसेज हैं जो AI based learning के लिए जाना चाहते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए एक हब बनता जा रहा है Montreal. इसके अलावा Montreal की एरोस्पेस इंडस्ट्री बहुत फेमस है, तो वहां पे भी बहुत सारी कंपनीज के हेड ऑफिस है, तो ये कोई भी पीछे नहीं है। बट जॉब मार्केट में always Montreal wins. Now coming to the cost of living index. अब एक साइट है न्यूम्बियो पे, अगर आप जाके चेक करेंगे तो कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स की कंपैरिजन होता है, तो मैं केवल उस पैरामीटर आपको बता देता हूं जो स्कोर मिला हुआ है। अब कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है Toronto में 75, that is the score, Vancouver 76 and Montreal again win it has 68। तो कम से कम 10% का फर्क है कॉस्ट ऑफ लिविंग में। तो आपकी जो मिनिमम वेज का फर्क था वो यहाँ पे कंपनसेट इजीली हो गया, घर में भी हो गया। देख रहे हैं आप कैसे Montreal जीतता जाता है इनसे, बट Montreal के बारे में नॉलेज थोड़ी कम है। Now coming to the rent. अब रेंट तो सबको ही पे करना है, शहर में रहना है तो। अब मैं मेन सिटी के रेंट से बात करूंगा, बाहर के लिए नहीं, क्योंकि Montreal में सिटी में रहना आसान है, Toronto Vancouver में मुश्किल है, तो मैं उसी से कंपैरिजन करूंगा। 1 BHK अगर हम हाउस की कॉस्ट देखें तो लगभग $2000 1 BHK की कॉस्ट है Toronto में। सेम ही कॉस्ट है लगभग आपकी Vancouver में, बीसी में लगभग 2000। उसके बाद Montreal में लगभग 1400 से 1500, मतलब 600 to 700 dollar per month का डिफरेंस है Rent में, अगर आप मेन डाउनटाउन के एरिया है, डाउनटाउन के आसपास रहते हैं। 2000, 2000 एंड 1300 to 1400। अब जिनके बेबीज हैं या बेबीज होने वाले हैं, बेबीज प्लान कर रहे हैं, ये उनके लिए पॉइंट आता है, क्योंकि Canada में एजुकेशन फ्री है as we all know, but kindergarten में जब बच्चा जाता है प्री स्कूल में, तब वो फ्री नहीं है, या दोनों वर्किंग है तो आपको उन्हें चाइल्ड केयर में जब छोड़ के जाना पड़ेगा, सो डे केयर में, तो वहां के चार्जेस कितने हैं? तो लगभग लगभग Toronto में $1600 पर मंथ आपको देने पड़ेंगे। बीसी में, Vancouver में लगभग $1200 पर मंथ, और Montreal में गेस करो कितना होगा, 700। Rent में भी बचा, बेबी की डे केयर में भी बचा, कितनी सेविंग्स हो रही है आपकी। एंड Montreal is bilingual, वहां दोनों चलते हैं, और धीरे धीरे अगर आप थोड़ी बहुत फ्रेंच सीख जाएंगे तो आपका काम हो जाएगा। और अगर आप टेक्निकल हैं तो आप IT industry में और बाकी इंडस्ट्रीज में इजीली वर्क कर सकते हैं। और अगर आप लेबर जॉब करना चाहते हैं, minimum wage that are also available, front end नहीं होगी, बैक एंड बहुत अवेलेबल है, बहुत वर्क अवेलेबल है। Now coming to one thing कि यार ये तो हो गया रहना रहना, थोड़ा बहुत मौज मस्ती और सिटी वाइब्स कैसी हैं। तो फेस्टिवल के मामले में Montreal जीत जाता है। Montreal में काफ़ी फेस्टिवल्स होते हैं, होते Toronto साइड भी हैं और Vancouver में भी होते हैं। Vancouver बहुत वाइब्रेंट है, बट Montreal में आपको स्ट्रीट फेस्टिवल, लोग गर्मियों में निकल आते हैं, वहाँ परेड्स होती है, फेस्टिवल्स होते हैं, बहुत ही वाइब्रेंट रहता है वहाँ माहौल। तो वहाँ पे आपको लोनली फील नहीं होगा, होम सिक फील नहीं होगा। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रांसपोर्ट की। जो आप ट्रांसपोर्ट यूज करेंगे, ट्रांसपोर्ट की भाई आप स्टूडेंट है तो शुरू में आपके पास कार नहीं होगी, या इमिग्रेंट है आप कार नहीं लेते, उस पर भी हम बाद में आएंगे। ट्रांसपोर्ट में Toronto में बनता है प्रेस्टो कार्ड, और प्रेस्टो कार्ड लगभग $130 पर मंथ। जीटीए में किस एरिया का है that I can not clearly say, क्योंकि वहां पे अलग अलग सिटीज आ जाते हैं। बट मेन Toronto में प्रेस्टो कार्ड जो आपका बनता है, शहर शहर की मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, that is $130 for students, और फॉर अदर it is $156। यही चीज अगर आप पहुंचते हैं Vancouver में थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो जाती है, वहां पे अलग अलग टीयर हैं, Sky, U-Pass, Compass, TransLink, different different है। तो वो $98 से स्टार्ट होता है, फिर 131 और मैक्सिमम 177 तक जाता है। अब बात करते हैं Montreal की, वहां पे एक बनेगा, उससे बस लो और उसी से आप क्या कहते हैं मेट्रो में चलो, that is your Opus card. Student के लिए केवल 52 to $53 का है वो, और बाकी के लिए 89 to 90। तो अगेन ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम हो गई और डिस्टेंसेस मैंने बताया कम है, और मेट्रो नेटवर्क बहुत रोबस्ट है, ईजिली हर जगह आप पहुंच सकते हैं, आप जाके मेट्रो का मैप देख सकते हैं।
Next is the population of the city. Population ज़्यादा है तो वर्क भी ज़्यादा होगा, कंपटीशन भी ज़्यादा होगा। So population of Toronto is almost 27 lakh और प्रोविंस की ओंटारियो की population है 1.4 crore. When it comes to BC, वहाँ की population बहुत कम है, 6 लाख की population है और BC की अपनी population लगभग है 82 lakh, sorry 46 lakh, 46 lakh. Now come to Quebec. Quebec में Montreal की population है 17 लाख, कहाँ पे 27 लाख, कहाँ पे 17, 10 लाख का फर्क है। अब मैंने बताया था कि jobs डबल है और population लगभग 40% कम है, देख लिया डिफरेंस। उसके बाद जो ओवरऑल क्यूबेक की population है वो है 1.83 crore, sorry 82 lakh, 82 lakh, pardon, 82 lakh population आपकी बनती है। Now coming कि सेफ कितने हैं शहर, क्राइम कितना है, कैसा क्राइम है, लो लेवल हाई लेवल, तो क्राइम पे भी अब हम बात कर लेते हैं। देखो अगर मर्डर इंडेक्स को देखा जाए तो लगभग 1.47 आता है आपका Toronto का, 1.83 Vancouver, Vancouver में क्राइम ज़्यादा है, और Montreal का 0.8 है, तो जो होमिसाइड है मींस मर्डर रेट है वो सबसे कम Montreal का आता है। लेकिन CSI crime जो आपका इंडेक्स होता है उसमें 54 स्कोर है Toronto का, 95 Vancouver का, Vancouver इन मामले में ऊपर है, एंड 57, तो उनका 54 था, इसका 57 है, Toronto wins, so 57 is for Montreal. अब एक लास्ट में बोनस टिप मैं आपको बताता हूँ, Canada में 5-6 टाइप के टाइम जोन्स हैं, तो Montreal का और Toronto का टाइम जोन सेम है। जैसे आज लगभग 10:30 या 9.5 घंटे का फर्क है, सर्दियों में चेंज हो जाता है, बट BC 3 घंटे उनसे प्लस है। So I hope you like the video, अगर पसंद आया तो इसे शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, and I will make more videos. Tata, bye bye. एक बोनस और बताना भूल गया मैं, Vancouver में $37 पर मंथ देने पड़ते हैं मेडिकल के, I don't know why, लेकिन इंटरनेशनल स्टूडेंट को देने पड़ते हैं। Montreal में पार्किंग का प्रॉब्लम है दिल्ली की तरह, तो वहाँ पार्किंग फीस देनी पड़ती है मेन एरिया में मंथली, जो आपकी कॉस्ट में ऐड हो जाती है, ठीक है। लेकिन Montreal में इंश्योरेंस सबसे कम है गाड़ी का, जो बाकी दोनों जगह बहुत महंगा है, लेकिन यहाँ पे सबसे कम है। और इंटरनेशनल स्टूडेंट अपने इंडियन ड्राइविंग लाइसेंस पे गाड़ी ड्राइव कर सकते हैं जब तक वो वर्क परमिट पे है, और जब वो वहां का अप्लाई करते हैं तो भी आपका इंडियन लाइसेंस 6 महीने तक वैलिड होता है, till you get your Quebec licence.